नेक्स्ट नाइन न्यूज भोश्पुरिया के सब्सक्राइब करी अलेटेस्ट अपडेट खातिर बेल के आइकन वाला बटन दबाएं नमस्कार मैं प्रियंका आप सभी के सामने फिर से लेकर के हाजिर हूँ भोश्पुरि की ताजा तरीन खबरे भोश्पुरिया टॉप 5 में आपको रूबरू करवाती हूँ भोश्पुरि इंडस्टी की वो तमाम ऐसी खबरे भोश्पुरि इंडस्टी की फिल्मों से जुड जुड़ी हुई होती है और उनके social activities के साथ जुड़ी हुई होती है तो चलिए सुरवात करते हैं आज की खबरों की सबसे पहले आज बात करने वाले हैं भोझपरी के देशी hero खेसारी लाल यादब के बारे में खेजारी लाल लियादब की बहुत चर्चित फिल्म और उनके दिल के बेहत करीम जो फिल्म थी जिला चमपारन वो भोचपरिया बॉक्स ओफिस में सूपर डूपर हिट होने के बाद ये फिल्म शोशल मीडिया पे 26 जनवरी को रिलीज कर दी गई है इसके साथ ही साथ हमारी जो दूसरी ख़वर होगी वो है भोचपरिय के तमाम सूपर स्टारों के साथ 26 जनवरी यानि की गंतंतरता डिवस को काफी धूम धाम तरीके से पुरे देश भर में मनाये गया लेकिन किस तरह से जो हमारे भोचपरिय इंडस्ट्री के स्टार है उन्होंने किस तरह से गंतंतरता डिवस को सेलिब्रेट किया किस तरह से अपने दर्शकों को बधाई दी ये हम आपको इस रिपोर्ट में बताएंगे इसके साथ ही साथ हमारी जो तीसरी ख़वर होगी वो है वो जुपरी के जुबले स्टा दिनेश लाली आदम निरहुआ से जुड़ूई जी हाँ निरहुआ का 26 जनवरी को स्टेज शो था जो की कफी धमाकेदार रहा मुंबई में मुंबई में उनका स्टेज शो के दारान उनका एक स्टेज शो की और ख़वर है जो काफी जादा इन दिनों चर्चाओं में पनी हुई है कौल सी है वो ख़वर क्या है उस ख़वर में स्पेशल आपको हम इस रिपोर्ट में बताएंगे इसके साथ ही साथ हमारी जो चौथी ख़वर होगी वो है फिल्म के शूटिंग से जुड़ ही अक्सर हम लोगों को ये सुनने को मिलता है कि भोशप्रे इंडस्ट्री में जो सुपर स्टार्स होते हैं जैसे कि हमारे निरहुआ, खेसारी और पवन जी इन तीनों के बीच हमेशा से लड़ाई की ख़वरे हम सभी के सामने आती रहती है लेकिन इन सभी ख़वरों को गलत साबित करते हुए जहां कुछ समय पहले खेसारी की फिल्म दुलिन गंगा पार में खेसारी और आमरिपाली का आइटम सॉंग देखने आम निरहुआ पहुचे थे तो वहीं अब निरहुआ और आमरिपाली की फिल्म को देखने के लिए खेसारी लाल यादा पहुचे है कुछ तस्वीरे वाइरल हुई है वो हम आपको इस रिपोर्ट में बताएंगे इसके साथ हमारी जो पांचवी ख़वर होगी वो है भोश्प्री इंडस्टी की लैला काजल रागवानी के बारे में काजल रागवानी ने साल 2017 में बहुत ही धमाकेदार कह सकते शुरुआत की थी उस साल की और उनकी सबसे पहले फिल्म रही महनदी लगा कर रखना वो बंपर हिट होते के साथ ही भोश्प्री इंडस्टी में वो एक यादगार फिल्म बन गई है लेकिन साल 2018 में जो काजल रागवानी की आने वाली फिल्म में है क्या है उस फिल्म में खास हम आपको इस रिपोर्ट में बताएंगे तो देखिए ये भोश्प्री की टॉप फाइब खबरे भोश्प्री की देशी हीरो की फिल्म की चर्चा तो बॉलीवूर्ट तक हुई थी जी हाँ वो फिल्म है जिला चमपारण जिसमें की आक्टर खेसारी लाल यादव और एक्ट्रेस मनी भट चारिय के कई बोल्ड और हॉट सीन है इस फिल्म का धूम भोश्प्रिया बॉक्स ओफिस पर होने के बाद अब इस फिल्म को शोशल मीडिया पे कल रिलीज कर दिया गया जिहां 26 जनवरी गंतरत्ता दिवस के मौके पर इस फिल्म को शोशल मीडिया पे रिलीज कर दिया गया है जिला चमपारण में खेसारी लाल यादब के साथ मोहीनी घोश और मनी भर्चारिय तो है ही साथ में अबधेश मिस्रा, संजय पांडे, वनोस्ट्राइगर, आनंद मोहन, संजय महानन किरन यादब भी मुख्य भूमिगा में है और इस फिल्म को एक दिन में करीवन 6 लाग से जादा लोग देख चुके हैं और इस फिल्म को एक दिन में इतने व्यूज मिलने के वजह से आज ये फिल्म यूटूब पर ट्रेंडिंग में चल रहा है फिल्म बिहार के चंपारण जिला की एक सची घटना पर आधारित है फिल्म में एक्शन के साथ भरपूर रोमांस भी है फिल्म में उन सभी बारीकियों को खास राध्यान रखा गया है जो एक सची घटना पर बनाने वाली फिल्मों में होता है जिला चमपारण जैसी सची घटना पर आधारित फिल्म में किरदार हुबहु जीना आसान नहीं था लेकिन ऐसा संभव हुआ पूरे देश भर ने 26 जनवरी को अपना 19 गंतंदर दिवस मनाया जी हाँ इस मौके पर भोचपी स्टार्स ने भी अपने इंस्ट्राग्राम अकाउंट के जरिये गंतंदर दिवस की सूप कामनाय दी है भोचपी महानायक, रवी किशन, खेसारी लाली आदब, पवन सिंग, दिनेश लाली आदम ने रहुआ, मोनलिसा, अर्विन दकेल, कलू, मधुशर्मा, सीमा सिंग, प्रियांका, पर्णित, शुभी सर्मा और अन्ने, सेलेब्रिटी ने अपने अंदास से शोशल मीडिया प ने भी जंडे के साथ फोटो पोश्ट की, भोचपी एक्ट्रिस मोनलिसा ने भी गंतरतता दिवस पर पोश्ट करते हुए लिखा कि सभी को हैपी रिपब्लिक डे, जैहीन वही मधुशर्मा ने भी भारत को माचित के साथ सभी को हैपी रिपब्लिक डे कहा, इसके साथ ही भोजप्री के और कुछ सेलिबिटी ने भी दर्शकों को विश्च किया इस मौके पर राजपत पर देश के सैनितानात के साथ साथ देश की संस्कृति और विकास की छलक भी देखने को मिलेगी इस साल गंड़तना दिवस परेड में दस आसियान देशों के राष्ट राष्ट के दिन बसेरा मुंबाई में स्टेश शो रहल जे स्टेश शो में निरहुआ और रामरपाली के देखे खाते दर्शक लोगण के भारी भीर उमलगे रहे जी हाँ निरहुआ आमरपाली के स्टेज शो फोटो आपन इंस्ट्राग्राम आकाउंट पर शेर कहने हैं जे फोटो में आमरपाली के साथ निरहुआ भी मौजूद बाड़े जी हाँ और साथ में निरहुआ ए फोटो के साथ लिखले बानी कि हमके ये शो करे में काफी अच्छा लगल और हम दर्शक लोगन की इतना प्यार देख के बहुत खुश बानी वैसे रहुआ लोगन के बता दी कि निरहुआ के जहां कल आपन देश के खातिर स्टेश शो करत रहनी तब ही कल निरहुआ और आमरपाली के एगो स्टेश शो के वीडियो वाइरल भहिलबा ये वीडियो में निरहुआ आमरपाली से सब दर्शक लोगन के सामने कहनी हां कि आमरपाली हम रहुआ के ही देख के जी रहल बानी जी हाँ गरहुआ लोगन के सही सुनते बड़े वैसे आमरिपाली और निरहुआ के जोड़ी ता वैसे भी दर्शक लोगन के काफी पसंद वा वैसे ता एबास सब के पता ही हा कि निरहुआ और खेसारी के दोस्ती काफी अच्छा हा खेसारी कई बारापन इंटर्व्यों में कहनी हां कि निरहुआ के वापन बढ़ भाई मानत बनी तब ही निरहुआ भी खेसारी लाली आदब के आपन छोट भाई मानते वा और आज ये दुनू के दोस्ती फिर एक बार सामने आई था जी हां निरहुआ और आमरपाली के फिल्म के सेट पर खेसारी पहुच गेल बारे उन्दर फिल्म के शूटिंग देखे खाते और आज उप फोटो शोचल मीडिया पे काफी तेजी से वाइरल हो रहलबा वैसे हम निरहुआ के पहले कवर में बतवले रहनी जहां खेसारी लाली आदब के फिल्म दुलीन गंगा पार के एगो आईटम डांस के शूटिंग खेसारी और आमरपाली करत रहनी जे शूटिंग देखे खाते ने रहुआ भी गेल रहनी जे समय के फोटो भी काफी तेजी से सोशल मीडिया पे वाइरल भेल रहे वैसे फोटो के देखे सेताई ही लागता की भोचप्रे इंडस्टिंग में काफी तेजी से बदलाब हो रहलबा जहां पहले इस सब स्टार के एक दूसरा के लडाई के खवर सामने आत रहे काजल रागवानी अब किसी परिचे की महताज नहीं है वो भोचप्री में एक अच्छी हरोईनों में से एक है उन्होंने अब तक दो दर्जन से जादा फिल्मों में भोचप्री के स्टार एक्ट्रिस के साथ काम कर चुके हैं जिसमें पवन सिंख सारी लाली आदब मुखे हैं 2017 में उनकी कई फिल्में रिलीज हुई जिसमें महनी लगा कि रखना एक नया कृतिमान इस्थापित किया है और कई उनकी फिल्में साल 2017 में हिट रही जिन में से मैं सहराबान क्या हूँगा सरकार राज और मुकदर आदी मुखे है अब हम आपको बताते हैं कि साल 2018 में उनकी आने वाली परमुक फिल्में कौन-कौन सी है जिसके शूटिंग हो रही है या हो चुकी है और या फिर कहें कि उनका महरत भी हुर हुआ है तो चलिए सुरुवात करते हैं सबसे पहले उनकी फिल्म है हीरो ग्री अपरादी सैया, बैरी कंगना 2, दरार 2, बलमा जी, आई लव यू, सिरिमान सैया जी प्रोडक्शन नमबर 2, दिवाना पन, जान लिवा महबत, ही इह बाप प्यार के रंग हजार, दुलहन गंगा पार के चोर मचाय शूर वैसे हमने आपको जिस फिल्मों के नाम बताए हैं इन फिल्मों को लेकर के काजल ने तयारियां शुरू कर रखी हैं लेकिन इन फिल्मों के अलावे भी काजल साल 2018 में अपनी नई फिल्में और ला सकती हैं यानि कि देखा जाए तो काजल के नाम की धूम जिस तरह से साल 2017 में हुई थी उसी तरह से साल 2018 के लिए वो तैयारी कर चुकी हैं तो देखा अपने भोशपरी के वो तमाम ऐसी खबरे जो के आपके सुपरस्टार्स के साथ जुड़ी हुई थी इनकी फिल्मों के साथ जुड़ी हुई थी अब बात करते हैं हमारे दर्शकों की बाइ दर्शक तो हमेशा से हमारे इस प्रोग्राम को अपना प्यार और आशिर्वात दे ही रहे हैं इसके साथ-साथ आप जो अपने दिल की बाद अपने सुपरस्टार्स को लेकर के शेयर करते हैं उसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद इसके साथ-साथ मैं आपको एक छोटी से जानकारी और देना चाहूंगी कि अगर जो आपके सुपरस्टार्स के बारे में उनके जीवन से जुड़ी कोई जानकारी लेनी हो वो भी आप हमारे इस रिपोर्ट में पूछ सकते हैं और हम कोशिश करेंगे, कि हम अब तमाम खबरे हम आप तक पहुछा सके इसके अलावा आप जो questions पुछते हैं जो सवाल पूछते हैं उसकी जानकारी भी हम आप तक पहुछा सके बागी के जो हमारे इस program में अगर जो आपको कोई भी जानकारी लेनी हो वो भी आप इस program में comment box के दरिये पूछेगा और आपको हमारा ये program कैसा लगा या कैसा लग रहा है वो बिल्कुल comment box में लिखना बिल्कुल जरूरी है आप उसे लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा ठीक है भोट्च परी की Top 5 ख़वडों में इतना ही मैं आपके सामने ने फिर से हाजशर होंगे भोट्च परी की Top 5 ख़वडों के साथ तब तक भोट्च परी की तमाम और ख़वडों को जानने के लिए सब्सक्राइब करें Next 9 News भोट्च परी या कल मैं फिर से आपके सामने लेकर के हाजरूंगे भुछपी की टॉप 5 खबरे तब तक यह लिए दीजिये जादर नमस्कार